नालंदा जिला न्यायालय बिहार शरीफ के जिला न्यायाधीश सप्तम सह पॉक्सो स्पेशल न्यायाधीश धीरेन्द्र कुमार के द्वारा 14 वर्षीय नाबालिग छात्रा से दुष्कर्म के मामले में पॉक्सो में दोषी पाकर एक आरोपी नालंदा जिले के हिलसा थाना क्षेत्र अंतर्गत हिलसा निवासी कृष्णा वर्मा के पुत्र अमन कुमार को 20 वर्ष सश्रम कारावास के साथ बीस हजार रुपया अर्थदंड का सजा सुनाया है। अर्थदंड का भुगतान नहीं करने पर छह माह अतिरिक्त कारावास भुगतना होगा। अर्थदंड की राशि पीड़िता को मिलेगी और साथ ही न्यायालय ने पीड़िता को बिहार पीड़ित प्रतिकर अधिनियम के तहत तीन लाख रुपया मुआवजा भुगतान करने का आदेश दिया है। अभियोजन की ओर से POCSO special PP Sushil Kumar ने छह गवाहों का न्यायालय में गवाही कराया। गवाही के पश्चात आरोपी को कठोर से कठोर सजा देने के लिए न्यायालय में पीपी ने बहस किया। पीड़िता के द्वारा 16 जुलाई 2022 को हिलसा थाना में दर्ज कराई गई एफआईआर के अनुसार वहला फुसलाकर शादी का झांसा देकर आरोपी अपने रूम में ले गया और जबरन लड़की के साथ शारीरिक संबंध बनाया। आरोपी अमन कुमार पीड़िता को प्रत्येक पंद्रह दिन पर अपने रूम पर बुलाकर शारीरिक संबंध बनाता था और जिस रूम में लड़की के साथ शारीरिक संबंध बनाता था उस रूम में कोई और नहीं रहता था, वहां लड़का अकेले रहता था। आरोपी पीड़िता को रात्रि में कॉल करता था और सुबह रूम पर आने को बोलता था। अगर पीड़िता रूम पर नहीं जाती थी तो आरोपी अमन के द्वारा पीड़िता को तरह तरह से धमकी दिया जाता था। पीड़िता का छोटा भाई पैड से पढ़ाई किया करता था और उसी पैड से लड़का और लड़की के बीच बातचीत होती थी। बातचीत के बाद पीड़िता भाई के पैड से हिस्ट्री डिलीट करना भूल गई, जिससे घर वालों को पता लगा और कड़ाई से पूछताछ करने पर सारी बातें घर वालों को पीड़िता ने बताया।